कि जितने कम ट्रेड्स लेंगे, ओवरऑल ट्रेड्स जितने लिमिटेड होंगे, उतना ज्यादा चांस है आपका profitable होने का। Over trading in this case factually kills a trader's profit. SEBI इस रिपोर्ट में Gender की बात भी की गई है, मतलब मेल या फीमेल होने से क्या फर्क पड़ता है Trading परसेंटेज में, सॉर्ट ऑफ नोट करने की कोशिश की है। हालांकि मैं गूगल शीट या एक्सेल शीट में भी कर सकता था, but I like to write a lot of this. तो मेरा खुद का एक रिसर्च का तरीका होता है जो मैं लिख के करता हूं। तो दोस्तों, SEBI की एक नई रिपोर्ट आई है इक्विटी intraday trading के ऊपर। एक तरीके से intraday traders का रिपोर्ट कार्ड आया है। ऐसा ही एक report card F and O traders का जनवरी 2023 में आया था, जहां पे कहा गया था कि 89% F and O traders loss में है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 71% इक्विटी intraday traders loss में है। हमेशा हम लॉस के ऊपर क्यों फोकस करते हैं? ऐसा भी तो कहा जा सकता था कि 29% इक्विटी intraday traders profit में है। And to add on to that, जो भी trader पिछले 3 साल से लगातार trading कर रहे हैं उनमें से 46% Traders profitable है। तो जो 29% वाला नंबर है, this is very different as compare to people लगातार जो trading करते हैं। मतलब हर बिजनेस की तरह इसको भी अगर आप समय देंगे तो there is almost a 50% chance कि आप इस सेगमेंट में profitable हो जाएं। और इस video में हम यही बात करने वाले हैं कि ये लोग कौन हैं, इनकी City क्या है, एज क्या है, डेमोग्राफी क्या है, बैकग्राउंड क्या है, कितने ट्रेड्स देते हैं, Turnover कितना है, इनका पर Trade Value क्या है, ये सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। और, और ये भी देखेंगे कि पिछले 3-4 साल से कंसिस्टेंटली intraday trading करने वाला जो trader है वो एक नॉर्मल trader से अलग कैसे है, क्या फर्क है इन दोनों में। और फाइनली ये देखेंगे कि intraday trading में profitability किसकी होती है, क्या परसोना है और डेटा क्या कहता है। Let's get started. तो दोस्तों, डेटा में घुसने से पहले कुछ बातें इस रिपोर्ट के बारे में आपको समझना जरूरी है। सबसे पहले जो डेटा लिया गया है वो टॉप 10 स्टॉक ब्रोकर से लिया गया है। करीब 2 करोड़ 70 लाख इक्विटी Traders के बारे में बात होगी, उसमें से करीब 69 लाख Traders इस साल इंट्राडे में trading करते हैं। और ये जो नंबर है ये पूरी इंडस्ट्री का 86% अपने आप से कवर कर लेता है। ये रिपोर्ट बात करती है इन Traders की एज ग्रुप के बारे में, ये कौन से शहर से आते हैं, Gender क्या है, शादीशुदा है या नहीं, क्या Turnover है इनका, किस स्केल पे trading करते हैं, नंबर ऑफ ट्रेड्स कितनी है, हर ट्रेड में कितनी वैल्यू के साथ पैसे की ट्रेड करते हैं, ये सब के बारे में बात करेगी। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि पिछले 3-4 साल के डेटा के बारे में बात की गई है, साथ में कोविड के समय की बात की गई है कि कोविड के कारण काफ़ी नए लोग intraday trading में आए थे, लेकिन इसमें बात नहीं की गई इंट्राडे मार्जिन रूल की, वो मार्जिन रूल जिसकी वजह से intraday traders को बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा था। और इस video में उस रूल के कारण क्या-क्या इंपैक्ट हो सकता था अपने ओपिनियन के तौर पे हम बताते रहेंगे। तो चलिए अब डेटा की बात करते हैं। फॉर एग्जांपल 2019 में करीब 14.9 लाख लोग intraday trading करते थे। 2022 में ये नंबर सीधा 78.3 लाख पहुंच गया। हालांकि 2023 में ये नंबर गिर के वापस करीब 68.9 लाख हो चुका है। सबसे पहले हम बात करेंगे Turnover की, मतलब कितने पैसे पूरे साल में एक ट्रेडर लगाता है। ऐसे छप्पन परसेंट Traders हैं जो कि पूरे साल में पचास हजार से कम वैल्यू की Turnover करते हैं। मतलब आधे से ज्यादा लोग ऐसे हैं जिनका पूरे महीने का Turnover चार हजार पांच हजार रुपए से ज्यादा नहीं होता। मतलब स्मॉल टिकट साइज Traders ज्यादातर केसेस में Intraday trading में आ रहे हैं। बट सैड पार्ट इज कि उसमें से सिर्फ तेईस परसेंट लोग ही profitable हैं। मतलब नए Traders या वो ट्रेडर जिनके पास पैसे की थोड़ी कमी होती है वो ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी नहीं कर पाते। बट ऐसे लोग जिनका Turnover पचास हज़ार से लेके पाँच लाख है, ऐसे चालीस परसेंट लोग profitable होते हैं। पाँच लाख से पच्चीस लाख वाले भी थर्टी एट परसेंट profitable हैं। पच्चीस लाख से एक करोड़ की Turnover वाले बत्तीस परसेंट लोग profitable हैं, लेकिन पूरी मार्केट में ऐसे सिर्फ छह परसेंट लोग ही होते हैं। मतलब बहुत कम small segment size of traders हैं ये, लेकिन इसमें प्रॉफिटेबिलिटी थर्टी टू परसेंट है। हालांकि बहुत बड़ी Turnover मतलब बहुत ज्यादा ट्रेडिंग करने वाले जो Traders हैं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी कम एट ट्वेंटी फोर परसेंट। अब इस बात को हम नंबर ऑफ ट्रेड्स के साथ रिलेट करेंगे, क्योंकि जो Traders पूरे साल में दस से कम ट्रेड लेते हैं ऐसे सिक्सटी थ्री परसेंट Traders हैं। जी हाँ, और उसमें से करीब ट्वेंटी एट परसेंट profitable हैं। ऐसे Traders हैं जो दस से पचास ट्रेड लेते हैं, थर्टी फोर परसेंट profitable है। लेकिन पूरे साल में पचास से सौ ट्रेड लेने वाले, मतलब पूरे महीने के पाँच छः ट्रेड से लेके आठ नौ ट्रेड लेने वाले ऐसे Traders छः परसेंट हैं और उनमें से करीब अट्ठाईस परसेंट ट्रेडर profitable है। लेकिन ये नंबर जैसे ही बढ़ता है ये प्रॉफिटेबिलिटी वैल्यू कम होती जाती है। मतलब पूरे साल में दस से पचास या पचास से सौ ट्रेड वाला सेगमेंट ही है जो एक ठीक ठाक लेवल की प्रॉफिटेबिलिटी लेके आता है। अब यहाँ पे एक इनडायरेक्ट कोरिलेशन क्रिएट किया जा सकता है, जहां पे नंबर ऑफ ट्रेड्स अगर बढ़ेंगे तो Turnover भी अपने आप में बढ़ेगा। Over trading in this case factually kills a trader's profit. Moving on, trade size, मतलब एक ट्रेड में कितनी वैल्यू की ट्रेड की जा रही है उसकी बेस पे भी डिसाइड किया जा सकता है एज पर द डेटा कि कितने लोग profitable हैं। पूरे फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस में इक्यावन परसेंट ट्रेड्स ऐसी थी जहां पे ट्रेड का वैल्यू पांच हजार रुपए या उससे कम था। इस तरह की टिकट साइज, इस तरह की Trade Value में अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो अराउंड इक्यावन परसेंट ट्रेडर ही ऐसे थे जो profitable थे। लेकिन ये नंबर काफी अलग हो जाता है जब Trade Value एक ट्रेड के अंदर पच्चीस हजार से पचास हजार रुपए हो जाती है, क्योंकि वहां पे सिर्फ दस परसेंट ट्रेड्स ही हैं, लेकिन करीब थर्टी नाइन परसेंट ट्रेड्स प्रॉफिट में खत्म हुई। और सिमिलरली पचास हजार से दो लाख की Trade Value पे करीब अट्ठतीस परसेंट ट्रेड्स profitable हैं, दो लाख से ज्यादा पे तीन परसेंट ट्रेड्स ही हैं, लेकिन छत्तीस परसेंट ट्रेड प्रॉफिट में खत्म हुई। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपकी जेब अलाउ नहीं करती तो भी आप अपनी ट्रेड की टिकट वैल्यू या Trade Value बढ़ा दें। ये डिपेंड करता है कि आप बैकग्राउंड क्या है, ये डिपेंड करता है कि आपका ओवरऑल कैपिटल साइज क्या है, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन ये नंबर ये कहता है कि अगर जनरली देखा जाए Trade Value ज़्यादा बड़ी है तो प्रॉफिटेबिलिटी का परसेंटेज भी बेटर है। अब हम इस trader की डेमोग्राफी की बात करते हैं। सबसे पहले एज, उम्र क्या है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये एज ग्रुप 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 या 60 से ज्यादा साल के trader छह अलग अलग कैटेगरीज में रखा गया है। 20 साल से कम में करीब साढ़े तीन परसेंट लोग आते हैं और उनमें से करीब 19% लोग profitable हैं। जिस तरह से एज बढ़ती जाती है उस तरह से डेटा के हिसाब से profitability का परसेंटेज भी बढ़ रहा है। फॉर एग्जाम्पल 30 से 40 साल की उम्र में करीब 30% trader फिट होते हैं और उनमें से करीब 31% profitable हैं। 60 साल से ज़्यादा 3.6% लोग ऐसे हैं जो उसमें फॉल करते हैं, लेकिन करीब 47%, almost half of them are in profit. इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वेट करना पड़ेगा बड़े होने के लिए, लेकिन उम्र के साथ तजुर्बा बढ़ता है और उस तजुर्बे के साथ आपकी समझ। SEBI इस report में Gender की बात भी की गई है, मतलब मेल या फीमेल होने से क्या फर्क पड़ता है trading परसेंटेज में। फाइनेंशियल ईयर 2023 में 84% Traders Intraday में मेल थे, 16% फीमेल। 84% मेल Traders में से 28% Traders profitable थे और 16% फीमेल Traders में से 34% Traders profitable थी। मतलब फीमेल के चांस ज़्यादा है as compare to males intraday में profitable होने के। And the most shocking part to this is कि 2019 में फीमेल्स के लिए नंबर 44% था। 2019 में करीब 20% Traders फीमेल हुआ करती थी। At that point in time 44% of them were in profit. And then single या मैरिड, मतलब आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है, ये report इसके बारे में भी बात करती है। 2023 के फाइनेंशियल ईयर में 50-50%, मतलब 50%, ऑलमोस्ट 50% Traders सिंगल थे, 50% मैरिड और करीब 25% सिंगल Traders profitable थे एंड मैरिड Traders 33%। आशीष नंदा है कोटक सिक्योरिटीज की तरफ से, उन्होंने इसके ऊपर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्वीट किया और कहा कि behind every successful man there is a woman, और इस केस में मैरिड Traders की profitability परसेंट 8% ज्यादा है as compare to single one, तो 8% का कंट्रीब्यूशन इस केस में वुमेन का ही बनता है। अब इस डेटा से हमें क्या समझ में आता है? तीन चार चीजें। सबसे पहले तो number of profitable traders in the last 3-4 years has gone down, मतलब Intraday trading में profitability है ज्यादा as compare to option trading, लेकिन पिछले 3-4 साल से ये नंबर गिरा है। अब इसके पीछे रीजन क्या क्या हो सकते हैं? My personal opinion is because of the peak margin rule, जो कि उस समय कहा गया था कि एक अच्छा स्टेप है। मीडिया में बात चिल्ला चिल्ला के की गई थी कि this is a very bold step, very strong move by the regulator, लेकिन उस समय भी हमने कहा था कि इस मूव के कारण लोग Intraday trading को छोड़ के ऑप्शन ट्रेडिंग की तरफ जाएंगे, जो कि एक रिस्कियर सेगमेंट है। अभी ये हो रहा है कि मार्जिन पॉलिसी के चक्कर में जो पीक मार्जिन का रूल चल रहा है intraday का, उसके चक्कर में जो भी इंडेक्स पे या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स पे इन्वेस्टमेंट्स या trading की जा रही थी वो अब ऑप्शन काउंटर की तरफ जा रही है। जो और ऑप्शन trading की दिक्कतें आज की तारीख में भी चल रही हैं, जहां पे सरकार बार बार अपने कुछ नए रेगुलेशंस रूल्स लेके आ रहे हैं, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से ऑप्शन trader परेशान हो रहा है। उस समय intraday trader परेशान हो रहा था because of that peak margin rule which was painted to every trader with a single brush. हर एक के साथ सेम रूल अप्लाई कर दिया गया था, जिसकी वजह से profitability परसेंट उस केस में बोला गया था कि बेटर होगी। This is in favour of the retail trader, ये उनके हित के लिए है। SEBI का ही डेटा ये कह रहा है कि पिछले तीन चार साल से intraday में profitability of a trader has only gone down from 35% to 29%। तो पीक मार्जिन रूल का इंपैक्ट पॉजिटिव तो नहीं दिखता, at least from what the report says. इस बात को डेटा के हिसाब से भी कोरिलेट किया जा सकता है, क्योंकि उस समय 2019 जब पीक मार्जिन रूल नहीं आया था, उस समय का जो नया trader था या जो छोटे वैल्यू का trader था वो रिलेटिवली ज्यादा profitable था as compare to what that person is doing now. Moving on, let's talk about consistent traders. इस report में एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बहुत अच्छे से एनालाइज किया गया है कंसिस्टेंट Traders के बारे में, जो कि पिछले तीन चार साल से लगातार कंसिस्टेंटली intraday में trading कर रहे हैं। अब पिछले तीन चार साल में जो लगातार trading कर रहा है और एक नॉर्मल trader जो trading कर रहा है, इन दोनों में profitability में परसेंटेज में फर्क क्या है। फॉर एग्जाम्पल 2019 में जो नॉर्मल trader था 35% profit पे था, उस समय 40% कंसिस्टेंट Traders profitable थे। 2022 में करीब 31% नॉर्मल trader profit में थे, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, लेकिन करीब 46% कंसिस्टेंट Traders profit में थे और यही नंबर सेम 2023 के लिए भी है। मतलब कंसिस्टेंटली अगर आप लगातार intraday trading साल दर साल करते रहते हैं तो chances of getting profitable are getting higher as well. और फाइनली ये जो कंसिस्टेंट trader है या एक आइडियल intraday trader है, उसके attributes क्या है, वो सब चीजें क्या है जो एक ठीक ठाक profitable trader में होनी चाहिए, और इसका आंसर हम इसी डेटा के अनुसार कंक्लूड करने की कोशिश करें। मतलब अगर आपका Turnover पूरे साल का पचास हजार से लेकर पच्चीस लाख की रेंज में आता है तो there is almost a forty percent chance कि आप profitable रहें। अगर आपकी एज ग्रुप चालीस से लेकर साठ साल या साठ साल से ज्यादा भी है तो यहाँ पे भी there are better chances for you कि आप intraday trading में प्रॉफिट कमाएं। हालांकि अगर आप पच्चीस तीस साल के भी हैं लेकिन अगर आपने मार्केट में तीन चार साल लगा लिए हैं तो इस केस में एज ग्रुप से कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं। मार्केट में एक्सपीरियंस सिखाता है उस सेगमेंट का, that is what matters. बड़ी उम्र होने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप पहले महीने से ही profitable हो जाएंगे। और जहां तक नंबर ऑफ ट्रेड्स की बात है, this is one of the most important aspects of this whole report, जो कि साफ-साफ कहती है कि जितने कम ट्रेड्स लेंगे, ओवरऑल ट्रेड्स जितने लिमिटेड होंगे, उतना ज्यादा चांस है आपका profitable होने का। Now I am not going to define you कि कितने पैसे बनाने वाले हो आप, लेकिन उन्हें परसेंटेज basis, मतलब आपके कैपिटल का जो प्रॉफिट परसेंट होगा वो हाई होने के चांस ज्यादा है लॉस या न्यूट्रल या कम प्रॉफिट में रहने के, एज लॉन्ग एज अगर आप अपनी नंबर ऑफ ट्रेड्स को लिमिट करके रखते हैं। अगर आपका लॉस हो रहा है, ट्रेड में प्रॉफिट नहीं हो रहा, ओवर trading या मार्केट से वापस पैसा निकालने के चक्कर में जब आप बार बार ट्रेड प्लेस करते हैं, उस केस में आपका लॉस का वैल्यू बढ़ता है। It is as good as कि आप किसी एग्जाम में गए जहां पे नेगेटिव मार्किंग होती है, हर एक गलत आंसर की वहां पे आपने सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश की, इररिस्पेक्टिव द फैक्ट कि आपको वो क्वेश्चन का आंसर पता था या नहीं, आपके नंबर शायद ज़्यादा हो सकते थे, आप उस एग्जाम को बहुत अच्छे नंबर्स के साथ पास करते थे, लेकिन सिर्फ आपने ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की कोशिश की, मतलब ज़्यादा क्वेश्चंस के आंसर दे दिए जो कि गलत हो गए और नेगेटिव मार्किंग के कारण आपका नुकसान हो गया, आपका नंबर पीछे रह गए, पास नहीं हुए और अगर हुए भी तो कम मार्क्स के साथ। तो स्टॉक मार्केट में जो Intraday Trading या किसी भी फॉर्मेट की ट्रेडिंग होती है उसमें अगर आप अपनी ट्रेड्स को जितनी आपको समझ में आती हैं उतनी ही लेंगे तो आपके profitable होने के चांस ज़्यादा है। मैं भी कह रहा हूँ और SEBI की ये रिपोर्ट भी। अब इसके अलावा Gender, लोकेशन या आप सिंगल हैं या मैरिड, इन माय ओपिनियन इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता कि आप Intraday Trading में profitable होंगे या नहीं। हालांकि डेटा ये कहता है कि 16% फीमेल्स में से 34% जो ऐसी हैं जो profitable होती हैं, मेल 28% ही होते हैं। बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, बहुत बड़ी डेविएशन नहीं है उस नंबर से। Similarly location as well, tier 1 में 34% Traders profitable हैं, टीयर 2 में 32%, टीयर 3 में 30%। अगेन बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। हालांकि इससे ज़रूर फर्क पड़ता है कि आपका सर्कल क्या है, मतलब आप शहर कोई भी रह रहे हो लेकिन आप किन लोगों के बीच में हो, आपकी उनसे बातें क्या हो रही हैं, स्टॉक मार्केट को लेके उनका नज़रिया क्या है, किन की बातों में आके स्टॉक मार्केट में अपनी जर्नी चला रहे हैं या शुरू कर रहे हैं, ये सब बातें डेफिनेटली मैटर करती हैं। तो sum it up, intraday trading में अगर आपको profitable होना है इन सब चीज़ों का तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा, बट आपको साथ में ये भी देखना पड़ेगा कि अगर आप समय लगा रहे हैं, अगर आप सीखने की कोशिश कर रहे हैं, दिस इज वन फैक्टर जो कि इस रिपोर्ट पे कवर नहीं किया गया है, क्योंकि केवाईसी डीमैट अकाउंट जब आप खोलते हैं उस समय जो केवाईसी करते हैं उसमें आप किस बैकग्राउंड से या एजुकेशनल बैकग्राउंड से आते हैं या कोई कोर्स अलग से किया है या कोई चीज़ स्टॉक मार्केट के स्पेसिफिक आपने सीखी है, इनके बारे में बात नहीं पूछी जाती। अगर ये चीज़ें मैंडेटरी होती है और ये डेटा में सब कुछ होता तो SEBI आपको इस रिपोर्ट में ये भी बता पाता कि कितने मास्टर्स लोग, कितने, अ, प्लस टू के लोग या कितने ग्रेजुएट लोग या टेंथ पास लोग profitable हैं। क्या एजुकेशन और स्टॉक मार्केट में प्रॉफिटेबिलिटी का जो कोरिलेशन है वो मैटर करता भी है या नहीं। ये चीज़ मिसिंग है क्योंकि ये डेटा पॉइंट SEBI की या डीमैट अकाउंट के प्रोसेस में नहीं है। हालांकि that would have really been a huge differentiator, इससे हर एक trader को एक डायरेक्शन ज़रूर मिलती। एनीवे, अभी के लिए नहीं है, लेकिन आपको मोर लेस इस रिपोर्ट से क्या कंक्लूजन्स मिले हैं ये इस video के थ्रू आपको पता लग गया होगा, लेकिन आपकी खुद की कंक्लूजन क्या है, इस रिपोर्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप अपनी कंक्लूजन्स को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, because I would love to read them all. I try to understand ये this is like a first cut. पहली बार इस रिपोर्ट को देखने के बाद जो समझ में आया, जो इस किताब में या इस नोट पैड में हमने बार बार सॉर्ट ऑफ नोट करने की कोशिश की है। हालांकि मैं गूगल शीट या एक्सेल शीट में भी कर सकता था, but I like to write a lot of this. तो मेरा खुद का एक रिसर्च का तरीका होता है जो मैं लिख के करता हूँ। ये मेरा कंक्लूजन निकालने का तरीका था। आप जनरली पढ़ के भी बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन सी कंक्लूजन अच्छी लगी। I like to read that out. Thank you so much इस video को देखने के लिए। अभी के लिए इस video में इतना ही। Take care, bye bye.